दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा का चुनाव परिणाम आए अब एक महीना हो गया है और हरियाणा में सरकार बने यानी कि nayab singh saini के दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लिए हुए भी अब लगभग 20 दिन से ज़्यादा हो गए हैं। 18 तारीख को शपथ ली थी nayab singh saini सरकार ने। सरकार चल रही है, कैबिनेट वजीर मंत्री बन चुके हैं, विधानसभा अध्यक्ष उपाध्यक्ष बन चुके हैं। अब बारी है CMO के अंदर बदलाव की। मुख्यमंत्री निवास, मुख्यमंत्री कार्यालय यानी कि मुख्यमंत्री का अमला, मुख्यमंत्री का जो महकमा जो होगा, उनके सारे डिपार्टमेंट संभालने वाले लोग कौन-कौन होंगे। अगर आप देखें तो एक सीपीएस हुआ करते हैं, मुख्य प्रधान सचिव, एक पीएस हुआ करते हैं, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, इनके साथ में दो एपीएस की परंपरा चली मन-, मनोहर लाल सरकार के नेतृत्व में। इसके साथ साथ ही 3 से 5 ओएसडी, एक पॉलिटिकल एडवाइजर, उसके बाद में और तमाम पद जो ये सारी नियुक्तियां की जाती हैं। फिर मीडिया सलाहकार हुआ करते हैं। ये तमाम पद पिछली सरकार में भी थे और इस सरकार के अंदर भी, यानी कि जो nayab singh saini की सरकार है, मुख्यमंत्री nayab singh saini के नेतृत्व में जो सब कुछ होना है उसका भी अब इंतजार है। इसके अलावा पीएसी अलग हुआ करते हैं, लेकिन CMO संभालने वाले जो मुख्य हुआ करते हैं, ये जो मैंने आपको बताया पीएस, सीपीएस, एपीएस, इसके बाद में 3 से 5 ओएसडी, राजनीतिक सचिव, मीडिया सलाहकार, ये तमाम पद होते हैं। अगर मैं आपको बताता चलूं कि पिछले दिनों में जब मनोहर लाल खट्टर की सरकार थी, मनोहर लाल मुख्यमंत्री थे 2014 और 2019 में और 2024 मार्च 2024 तक, इस दौरान में जो अधिकारी थे CMO के अंदर, खुल्लर साहब वापस वहीं के वहीं हैं। खुल्लर साहब को वापस, राजेश कुमार खुल्लर जी को वापस मिल चुका है सीपीएस का पद। हालांकि उनकी इस नियुक्ति पर, जो अब की बार नियुक्ति उनकी सीपीएस पर हुई, उस पर विवाद भी रहा। पहले जो उनका लेटर जारी हुआ कैबिनेट रैंक के साथ में और बाद में वो लेटर रिवाइज हुआ और उसमें कैबिनेट रैंक हट गई। राजेश कुमार खुल्लर एक कार्यकुशल और एक संजीदा अधिकारी माने जाते हैं और सीपीएस को बिग बॉस कहा जा सकता है CMO के अंदर। मुख्यमंत्री निवास, मुख्यमंत्री कार्यालय, इसके संबंधित जितने भी विभाग होते हैं उसमें सीपीएस को यानी कि चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी, मुख्य प्रधान सचिव को बिग बॉस समझा कहा जा सकता है, कहा जा सकता है। उन पर काफ़ी दारोमदार होता है और वो फैसले भी काफ़ी करते हैं। तो सीपीएस पद पर नियुक्ति वापस राजेश कुमार खुल्लर आ चुके हैं। इसके बाद अगर देखें जो अन्य अधिकारियों की बात आती है, पीएस के पद पर पहले वेंकटेश उमाशंकर थे, वी उमाशंकर। वी उमाशंकर चले गए हैं दिल्ली में, दिल्ली जा चुके हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर सेवाएं दे रही हैं। तो इस स्थान पर यानी कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी का स्थान पर अब किसी और अधिकारी की तलाश रहेगी, किसी और अधिकारी को लगाया जाएगा, कई नाम है उसके अंदर। अगर बात आ जाएगी फिर उसके बाद में एपीएस की, इन पदों पर फिलहाल आशिमा बराड़ हैं और इनके साथ साथ डॉक्टर अमित कुमार गुप्ता हैं। संभवतः ये दोनों पद भी जिस प्रकार खुल्लर साहब का, राजेश खुल्लर का रहा है, वैसे ये दोनों पद भी रह सकते हैं। अमित कुमार गुप्ता भी हो सकते हैं और आशिमा बराड़ भी रह सकती हैं मुख्यमंत्री CMO के अंदर, चीफ मिनिस्टर ऑफिस के अंदर। अगर अगला बात जाती है फिर अगले पद जो होते हैं ओएसडी के, इससे पहले ले लेंगे राजनीतिक सलाहकार का। राजनीतिक सलाहकार मनोहर लाल के जब पार्ट वन की सरकार थी 2014 में जब मनोहर लाल मुख्यमंत्री बने थे, उस समय पॉलिटिकल एडवाइजर थे दीपक मंगला। दीपक मंगला 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले उनकी CMO से रुखसती हुई और उनके स्थान पर एंट्री हुई अजय गौड़ की, और बाद में अजय गौड़ भी रुखसत हुए और अजय गौड़ के स्थान पर आए भारत भूषण भारती। आजकल जो पॉलिटिकल एडवाइजर हैं वो बीबी भारती हैं। बीबी भारती को भी संभावना चर्चाएं जो हैं, हालांकि बीबी भारती काफ़ी सुलझे हुए माने जाते हैं और काफ़ी संजीदा समझे जाते हैं, लेकिन एक दोस्तों विधानसभा चुनाव के दौरान एक बात आई थी, CMO की कार्यशैली पर भारतीय जनता पार्टी के आला कमान, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह सहित बड़े नेताओं ने उंगली उठाई थी और CMO के अंदर जो नियुक्तियां देने की बात थी उसके अंदर बात ये चली थी कि इसके अंदर जिन पर किसी प्रकार का कोई विवाद ना हो, जिन पर के साथ में किसी प्रकार का विवाद जुड़ा हुआ ना हो, ऐसे लोगों की एंट्री हो और जिनकी पॉलिटिकल एम्बिशंस खासकर बहुत ज़्यादा ना हो, राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं। तो इन सबको देखते हुए अब CMO के अंदर आमूल चूल परिवर्तन की बात चल रही है। चर्चाएं हैं कि मुख्यमंत्री कार्यालय के अंदर, चीफ मिनिस्टर ऑफिस के अंदर आमूल चूल परिवर्तन होंगे। CMO के अंदर, लेकिन मुख्यमंत्री कार्यालय के अंदर अगर मैं ये कहूं कि जो नॉन ऑफिशियल जो लोग थे, नॉन ऑफिशियल जो जिनको पॉलिटिकल माना जा सकता है या जिनको संगठन से आए हुए माना जा सकता लोग है, या फिर समाज के विभिन्न क्षेत्रों के अंदर अपना हुनर रखने वाले लोग, उन लोगों में से जिनकी एंट्री मुख्यमंत्री कार्यालय में थी, CMO में थी, एकमात्र बीबी भारती ऐसा चेहरा है जो अभी तक भी nayab singh saini के साथ चल रहे हैं। अगर आगे की बात कहें तो फिर पूरे पुराने जो ओएसडी थे, चाहे आप जवाहर यादव का नाम लें, चाहे आप अरविंद का नाम लें, चाहे अभिमन्यु का नाम लें, इनके साथ साथ चाहे भूपेश्वर दयाल एक बड़ा नाम था, भूपेश्वर दयाल ओएसडी संभालते थे सीएम विंडो का कार्यभार। सीएम विंडो की बात आपसे कहें तो 2014 में जब मनोहर सरकार बनी थी तो सीएम विंडो एक बड़ा उपक्रम बना था। सुशासन के तहत में प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के मौके पर यह स्थापना हुई थी सीएम विंडोज की, गुड गवर्नेंस देने के लिए। और उसका जो दायित्व संभालते थे वो भूपेश्वर दयाल थे। अब भूपेश्वर दयाल के स्थान पर विवेक कालिया एससीएस अधिकारी है, वो इसको देख रहे हैं। तो उसके बाद में आप देखें, जो मैं आपको बता रहा था कि जो नॉन ऑफिशियल चेहरा एकमात्र अब दिखता है भारत भूषण भारती। इसके बाद में कई बदलाव की चर्चाएं चल पड़ी हैं। चर्चा जो मैं आपको बता रहा था ये भी है कि पॉलिटिकल एडवाइजर के स्थान पर यानी कि भारती के स्थान पर भी कोई नई एंट्री हो सकती है। और इस पोस्ट पर जो ये, क्योंकि बहुत प्रतिष्ठित पोस्ट मानी जाती है, मुख्यमंत्री का चेहरा मोहरा माना जा सकता है इसको फील्ड के अंदर, समाज के अंदर या सोसाइटी में जब बात जाती है या फिर पार्टी कार्यकर्ताओं तक अपनी बात पहुंचाने की बात चले तो फिर CMO के बाद में उनके जो मुख्यमंत्री के बाद में जो पॉलिटिकल एडवाइजर होते हैं उनका बड़ा औरा होता है। और इस पद को पाने के लिए दो प्रमुख नाम तो ऐसे हैं जो हरियाणा सरकार में पहले वजीर थे, nayab singh saini सरकार में मंत्री थे, असीम गोयल और सुभाष सुधा, इनके नाम भी चल रहे हैं। जवाहर सैनी का नाम भी चल रहा है इस पद पर। जवाहर सैनी आते हैं जींद से। और इसके अंदर हालांकि नाम तो और भी कई हैं, लेकिन कई ये प्रमुख नाम हैं। दीपक मंगला अपना नाम चला रहे हैं, आपको बता दें हम पलवल के जो पूर्व विधायक हैं, आपसे अगले किसी वीडियो में चर्चा करूंगा कि क्या दीपक मंगला को अब भी कोई जिम्मेदारी मिल सकती है क्या, आपसे अलग किसी वीडियो में चर्चा करेंगे। लेकिन एक नाम ये भी है। तो तीन ओएसडी लगाए जाने हैं, पॉलिटिकल एडवाइजर लगाए जाने हैं, इसके साथ साथ मीडिया सलाहकार। ये पद अगर कहूं तो मीडिया सलाहकार के पद पर पिछले दिनों परवीन आत्रे, इनका नाम रहा। सुदेश कटारिया थे पहले, वो चले गए मनोहर लाल जी के साथ में। परवीन आत्रे वैसे तो सिविल सचिवालय में उनका भी कमरा था, उनको भी पोस्ट मिली हुई थी, लेकिन अब वो चंडीगढ़ के लिए मीडिया सलाहकार वो भी हो सकते हैं। इनके साथ साथ एक नाम और था वहां पर चंडीगढ़ के अंदर, तरुण भंडारी का। वो पब्लिशिंग एंड एडवर्टाइजिंग वाला जो महकमा देखते थे सरकार का, यानी कि सरकार की छवि बनाने वाला जो महकमा उनके पास था, वो उनके पास रहेगा। यहाँ वहाँ भी कोई नई एंट्री हो सकती है। अगर मीडिया सलाहकार की बात करें तो फिर राजीव जेतली दिल्ली हरियाणा भवन देखते थे, क्या राजीव जेतली के स्थान पर भी कोई और एंट्री हो सकती है? ये बहुत सारी बातें हैं CMO के अंदर बदलाव की। और क्योंकि मैंने आपको बताया कि विधानसभा चुनाव से पहले जब बात चली थी तो पार्टी आला कमान ने, केंद्रीय नेतृत्व ने इस बात को लेकर के आगाह किया था कि CMO यानी कि मुख्यमंत्री कार्यालय का जो रूप सज्जा हो, जो दिखाने के लिए हो, वो ऐसे चेहरे हों जो नॉन कंट्रोवर्शियल हों, जिनका ज़्यादा पॉलिटिकल एम्बिशंस ना हो और जो राजनीति के अंदर, प्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री के चेहरे को सामने रख सकें। तो अब इंतजार है, क्योंकि आने वाले दिनों के अंदर हालांकि होगा सब कुछ दिल्ली की संस्तुति से, पार्टी आला कमान से संस्तुति लेकर के और nayab singh saini अपनी मुख्यमंत्री कार्यालय को चमकाएंगे, दमकाएंगे, उसके अंदर नए चेहरे लेकर के आएंगे।
हमने आपको कई नाम बताए, क्या आपको लगता है कि उन नामों में से किसी की एंट्री हो सकती है और या फिर CMO के अंदर अब की बार जो मैंने आपको बताया बदला बदला स्वरूप, वो कितना बदला हुआ दिख सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।